नमस्कार आज आज आपको बताते हैं कि rewiring कैसे किया जाता है जैसे कि यह हमारा कालम है और कालम का टाइब वीम का reinforcement हम लोगों से missing हो गया है तो उसमें rewiring करना है जैसे कि हम आपको दिखाना चाहेते हैं यह हमारा कालम का label है जो 10.5 میटर है वहाँ पे हम लोगों का टाई बीम का reinforcement मिशिंग हुआ टाई बीम का जो बीम है उसका top level है 10.95 और bottom level जो है हमारा है वो है आपका 10.5 ठीक है इसमें हमारा बीम का जो size है वो है 400 by 450 का जिसमें reinforcement top में दिया हुआ है 25 डाया का 3 number और bottom डाया का 20 20 डाया का 3 number यानि 25 जो है वो टॉप में है और 20 जो है बाटम में है दोनों में ही 3-3 दिया है अब उसके लिए सबसे पहले क्या-क्या अरेजमेंट लगता है वो आपको मैं दिखाता हूँ सबसे पहले यह हमारा हो गया हेल्टी मशीन यह हमारा 25 का भीट हो गया जिससे हम ओल करेंगे और इसके बाद यह हमारा 20 का 20 का भीट हो गया इसको होल करने के बाद क्या होता है जैसे कि हमारा एसपर IS code में दिया हुआ है कि जब अभी भी हम लोग रिवाइरिंग करते हैं तो उसमें 10 डी लिया जाता है जैसे हम लोगों करें इन्फोर्समेंट 25 का दिया हुआ है टॉप में और बॉटम में 20 गा तो उसके हिसाब से केंडी लेते हैं तो हम लोगों का जो होल का थिकनेस जो होल का गहराई होगी वो 25 के लिए 250 होगा 250 के लिए 200 होगा ठीक है इससे हम लोग अपना हेल्टी मसीन से पेडिये इसके बाद क्या करेंगे उसको फ्रकल करना है क्ली करने का करना है यह हमारा चैमिकल इसको जो है यह इसमें fix करके यह जैसे कि आप देख रहे हैं यह देखिए इसको fix कर दिया गया और fix करने के बाद इसको जो हमारा hole होता है फूरा फील होने के बाद क्या करना है इसको करने के बाद हम लोग सरीय डालेगे जैसे कि हम आपको दिखाने की पोसिस कर रहे हैं जैसे कि यह देखिए आपका रिवाइरिंग के लिए जो हम लोगे हमें होल किया है यह होल है यह दोस्तों देखिए यह हमारा कैमिकल है कैमिकल में यह हमने नोजल लगाया ठीक है यह फिशर कंपिनी का है यह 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 रहा कैमिकल यह देखिए यह पोकेट के अंदर यह देखिए पूरा कैमिकल डाला जा रहा है यह देखिए यह दो यह देखिए यह दो यह हमारा शरी अंदर जा रहा है यह दो यह दो यह दो यह दो दो यह दो यह दो यह दो चलो केमिकल डालिए पॉल में हलका हलका घुमाते घुमाते सरीया कुछ अंदर ले जा रहे हैं चलो के लिए देखें हम लोगों ने टुर्टी फाइब डाया के लिए जो हूल किया है इसमें हम लोगों का यह टूफिफ्टी रीफ का होल है और इसमें यह केमिकल डाल रहे हैं केमिकल डालने के बाद यह रहा 25 काडाया का हमारा रॉड है इसको तीरे जीरे घुमाते हुए अंदर ले जाएंगे यह देखेंगे यह गुमाते हुए अंदर ले जा रहे हैं और हलका हलका कैमिकल को भी डालते हुए यह देखे फिर से धीरे धीरे गुमाते हुए हलका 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 पीछे से हैमर के फोकते हुए यह देखे एक बाटल खर्तम होने के बाद सेकन बाटर हम लोग लगाते हुए जल्दी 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 कोटाना कम्प्लीट चला गया ना इस प्रकार से यह होल के अंदर धीरे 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 घुमाते हुए रोड को डालते हुए दीरे धीरे धीरे फाइनली हमारे 25 के तीन जाड़ उपर और 25 के तीन जाड़ नीचे बीस का तीन जाड़ नीचे और 25 का तीन जाड़ ऊपर रिडी हो गया 6 ओके यह देखिए हमारे इस प्रकार से सर्या रेडी हो गया और यह लग के हमारा जो बीम थट टाई बीम जिसका रोड मिसिंग था वो सर्या लग के कम्प्लीट हो गया यह देखिए